Hello guys, welcome back to your YouTube channel Jupiter classes. तो हमारा जो फर्स्ट यूनिट है उसका जो सब यूनिट सेकंड है उसका हमने स्ट्रेटिफिकेशन, मीनिंग स्ट्रेटिफिकेशन, उसकी करैक्टरिस्टिक्स, उसकी डेफिनेशन, उसका ओरिजिन, उसके फंक्शंस, ये हमने पहले ही कर लिया है। फिर उसके बाद हमने इसके कास्ट, जो फॉर्म्स ऑफ स्ट्रेटिफिकेशन है जिसमें पहली फॉर्म्स कास्ट थी उसको हमने पढ़ लिया। तो आज हमारा टॉपिक कास्ट क्लास पे है। तो दो ही फॉर्म्स दी हुई है आपके सिलेबस में, कास्ट और क्लास। तो जिसको कास्ट की PDF वगैरह चाहिए होगी, कास्ट की, स्ट्रेटिफिकेशन की, सोसाइटी की, कम्युनिटी की, एसोसिएशंस की, तो ये आपको टेलीग्राम पे ही मिलेंगे। हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक होगा टेलीग्राम का, वहाँ से आप ज्वाइन करना टेलीग्राम, वहाँ से आपको PDF मिल जाएंगे जो भी PDF चाहिए होगी। अब तो MCQs भी मिलेंगे साथ साथ में, और कुछ MCQs भी आगे आ रही हैं, Classes भी लगातार उस पर भी आ रही हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है फॉर्म ऑफ स्ट्रेटिफिकेशन, किसको लेके, क्लास को लेके, कि क्लास क्या है। तो आज ये जो लेक्चर है ये किस पे होगा, मीनिंग ऑफ सोशल क्लास क्या है इसको देखेंगे हम इसमें, डेफिनेशन ऑफ सोशल क्लास क्या है, ठीक है, किस थिंकर्स ने क्या बताया है, डिफरेंट डिफरेंट थिंकर्स के अपने अपने व्यूज़ हैं रिगार्डिंग टू क्लास को लेके, उसकी करैक्टरिस्टिक्स देखेंगे, नेचर एंड करैक्टरिस्टिक्स देखेंगे, है ना। और साथ में हम एक और चीज़ देखेंगे इसमें, क्राइटेरियन ऑफ क्लास देखेंगे, है ना। क्राइटेरिया क्या है, कैसे हम मानते हैं कि ये कौन कौन से मेथड्स हैं जिससे हम एनालिसिस करते हैं क्लास स्ट्रक्चर को। जैसे कि रेपुटेशनल एक मेथड होता है, रेपुटेशंस के हिसाब से, जिसमें हम ये देखते हैं कि उसकी क्या रेपुटेशन है इनकम को लेके, या ऑक्यूपेशनल जो है उसके ऑक्यूपेशन को लेके, या उसके एजुकेशन के बेसिस पे हम जो क्लास बताते हैं ना, रेपुटेशन उसकी, या सब्जेक्टिव मेथड से या ऑब्जेक्टिव मेथड से हम ये देखेंगे किसमें, क्राइटेरियंस ऑफ क्लास में। और हम देखेंगे कार्ल मार्क्स का एनालिसिस, कार्ल मार्क्स ने क्या बताया था क्लास के बारे में, उसको भी हम एनालिसिस करेंगे। और फिर लास्ट पे हम क्या करेंगे, डिफरेंस बताएंगे किसका, कास्ट और क्लास का। तो इसी के साथ हम इस टॉपिक को क्या करेंगे, ख़त्म करेंगे। और जो इसमें जो एक्स्ट्रा चीज़ें होंगी वो एक्स्ट्रा वीडियो बना के उसको भी हम कवर कर लेंगे। तो सबसे पहले आता है हमारा topic social class. Social class होता क्या है? तो अगर सोशल क्लास की बात करें तो सोशल क्लास क्या है? Social class is a principal type of social stratification found specially in the modern civilized countries. बोलता है क्या है, ये भी एक सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है, समाज को मतलब लेयर्स में डिवाइड करती है या डिवीजन ऑफ सोसाइटीज़ हैं। किसको स्पेशली कहाँ होती है ये, जो मॉडर्न सिविलाइज्ड कंट्रीज़ हैं वहाँ पे हमें ये देखने को मिलती है ना।
वो ख़ास तौर पर हमें कहाँ मिलती है, स्पेशली कहाँ पे देखने को मिलती है, ये मिलती है हमें जहाँ सिविलाइज्ड कंट्रीज़ हैं, जो जैसे कि वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं ना, मॉडर्न कंट्रीज़, वहाँ पे हमें क्लास सिस्टम ज़्यादा देखने को मिलता है। क्ला, क्लास की बात करते हैं। If the caste system is found is unique to be unique in India, unique to India, the class system is an universal in nature. अगर हम कास्ट सिस्टम की बात करें तो कास्ट सिस्टम कहाँ पे देखने को मिलता है, हमारे इंडिया में देखने को मिलता है। हम अगर वो यूनिक है कहाँ, इंडिया में, इंडिया को लेके, वैसे ही जो क्लास सिस्टम है ये कहाँ है, ये यूनिवर्सल इन नेचर है। मतलब ये आपको हर जगह देखने को मिलेगा, इंडिया में, बाहर कंट्रीज़ में, हर कंट्रीज़ में आपको ये क्या मिलेगा, क्लास सिस्टम देखने को मिलता है। इसीलिए हम क्लास सिस्टम को क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल है, है ना। और क्लास कास्ट को क्या बोलते हैं, कास्ट को बोलते हैं हम ये पार्टिकुलर है, और क्लास सिस्टम क्या है, यूनिवर्सल इन नेचर है। और साथ में sometimes the word class is use to represent groups of professor. Class का अगर हम खाली क्लास की बात करें, कभी-कभी हम क्या बोलते हैं, कभी-कभी हम ये क्लास का जो वर्ड है ना ये यूज़ करते हैं, रिप्रेजेंट किस पे करते हैं, किन किन ग्रुप्स को, जैसे कोई प्रोफेसर है, है, कोई आर्टिस्ट है, आर्टिस्ट मतलब जो कलाकार है, कोई इंजीनियर है, डॉक्टर है, स्टूडेंट्स है, इनकी क्लास को भी हम, इनके भी ग्रुप को क्या रिप्रेजेंट करते हैं, class. The word class is also used, और क्लास कहाँ यूज़ होती है कि to refer the quality of the things, whether good better, है ना। कभी हम क्लास और भी कहाँ यूज़ करते हैं कि हाँ ये हाई क्लास का है, अच्छी क्वालिटी का है, अच्छी क्लास का है ना। क्वालिटी के लिए, क्वालिटीज़ आप जो थिंग्स, जो चीज़ों की क्वालिटीज़ होती है उनके लिए भी हम यूज़ करते हैं किसको, क्लास वर्ड को। कैसे, कैसे बोलते हैं ये गुड क्लास का है, ये बेटर है ना, बेस्ट है, and so on. But the concept of social class is more used. लेकिन अब बात करते हैं हम सोशल क्लास की। जब सोशल वर्ड किसी के साथ जुड़ जाता है तो आप उसको समझ लो कि अब सोसाइटी की बात आ रही है, अब सोसाइटी पे बात चलेगी। अब क्लास, खाली क्लास तब तक ही था जब तक उसके साथ सोशल नहीं जुड़ा था। अब है सोशल क्लास, तो ये कहाँ पे यूज़ होता है, social class is more used in sociological representation, society की है ना, सोसाइटी की representation, kind of social stratification than anything else, है ना। क्या बोलते हैं, साथ ही ये किसके साथ जुड़ा हो जाता है, ये जुड़ जाता है हमारी सोसाइटी के साथ, और सोसाइटी में जो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है उसकी बात करता है, है ना, उसकी टाइप्स की बात करता है, काइंड ऑफ सोशल स्ट्रेटिफिकेशन को, ठीक है। ये था हमारा सोशल क्लास का मीनिंग, थोड़ा सा मीनिंग क्या होता है, क्या होती है सोशल क्लास, क्या है। तो सोशल क्लास भी एक क्या है, स्ट्रेटिफिकेशन है, डिवीजन है सोसाइटी की, उसकी ही टाइप्स है, फॉर्म्स ऑफ सोशल स्ट्रेटिफिकेशन की एक फॉर्म है जिसको क्लास बोलते हैं। क्लास क्या है, क्लास यूनिवर्सल इन नेचर है, और कास्ट क्या है, यूनिक इन इंडिया है, ये पार्टिकुलर इन नेचर है, ये खाली इंडिया में ही देखने को मिलते हैं आपको। और यूनिवर्सल इन नेचर मतलब कि आपको हर जगह देखने को मिलता है, इसीलिए हम बोलते हैं इसको यूनिवर्सल इन नेचर।
तो अगर डेफिनेशन की बात करें तो पहली डेफिनेशन अब हम देखेंगे कौन से थिंकर्स ने क्या बताया है, डेफिनेशन कौन सा थिंकर कैसे इसको एक्सप्लेन करता है क्लास को। पहले ही है पी गिस्बर्ट है, ये क्या बोलते हैं, बोलते हैं a social class is a category और a group of person having a definite status in society which permanently determines their relation to other groups. तो ये बात करता है कि सोशल क्लास क्या है, ये कैटेगरी है किसकी, ग्रुप ऑफ पर्सन की, ठीक है। कैटेगरी मतलब कैटेगरी या ग्रुप बोलो, किस चीज़ का, किस चीज़ की रैंकिंग है, किस किसकी बात करता है, बोलता है कैटेगरी है किसकी, या कैटेगरी या ग्रुप है, ग्रुप ऑफ पर्सन्स, लोगों का ग्रुप है जो हैविंग ए डेफिनेट स्टेटस है ना, जिसके एक डेफिनेट स्टेटस से, स्टेटस क्या होता है, मतलब हैसियत समझो एक किस्म की, है ना, हैसियत होती है कि जो उसके, उसकी क्या हैसियत है इन सोसाइटीज़ में, उसकी क्या पोजीशन है, ठीक है, उसके क्या लोकेशन है, स्थान है जिसको बोलते हैं हिंदी में। तो वो उसको डिफाइन करता है कि उसका क्या, उसका क्या स्टेटस है सोसाइटीज़ में, which permanently determines their relation to the other groups. वही उसका परमानेंटली जो रिलेशन है दूसरे ग्रुप्स के साथ वो डिफाइन करता है। तो दूसरे थिंकर्स हैं हमारे ओगबर्न एंड निमकॉफ, ये दूसरे थिंकर्स हैं जो कि इसको सोशल क्लास को डिफाइन करते हैं। मैक्सिमम जितने भी थिंकर्स हैं जैसे ओगबर्न है, निमकॉफ है, मैकुलर एंड पेज है, मैक्स वेबर है, लेपायर है, तो ये सारे क्या थिंकर्स, इनका आपस में कहीं ना कहीं व्यूज़ जो है ना मिलते हैं क्लास को लेके। लेकिन बात यह है कि क्लास को डिफाइन करने का तरीका अलग-अलग है, बात एक ही करेंगे ये सारे, लेकिन ये डिफाइन थोड़े अपने अपने व्यूज़ अपने अपने ओपिनियन से करेंगे और बात एक ही है। ये तो वैसे ही ओगबर्न एंड निमकॉफ क्या बताते हैं, a social class is a aggregate of person having essentially the same social status in a given society, है ना। सेम वही, ये भी वही बोल रहे हैं कि क्लास, सोशल क्लास क्या है, is the aggregate of person. ऊपर था ग्रुप ऑफ पर्सन, एग्रीगेट भी क्या होता है, एग्रीगेट भी होता है इकट्ठा होना, है ना, जो इकट्ठा, इकट्ठा हो, इकट्ठे को क्या बोलते हैं, हम्म, एग्रीगेट। किसका ग्रुप है ये भी ग्रुप ऑफ पर्सन है, एग्रीगेट ऑफ पर्सन है, having essentially the same same social status. वही क्या बोलते हैं, बोलते हैं हैविंग, हैज हैविंग एसेंशियली, है ना, एसेंशियली मतलब, हम्म, दरअसल इसकी बात करते हैं really, essentially means really, really the same status in the given society. जो भी स्टेटस हमारी सोसाइटीज़ में उसका होता है तो उसी उन, उसको क्या बोलते हैं, वो सोशल क्लास बोलते हैं, ठीक है। फिर बोलता है मैकुलर एंड पेज, तीसरे थिंकर्स हैं मैकुलर एंड पेज, वो कैसे सोसाइटी को सोशल क्लास को डिफाइन करते हैं, वो बोलते हैं a social class is, is any portion of the community. बोलते हैं ये भी किसका पोर्शन है, किसका पार्ट है, पोर्शन मतलब भाग, हिस्सा या सेगमेंट बोलोगे, बोलोगे इसको आप, है ना। Is is any portion of the community, किसका पोर्शन है, ये भी एक कम्युनिटी का पोर्शन है, marked of the for the rest of social status.
मार्क ऑफ कि और ये क्या है, बोलता है मैक्लर एंड पेज क्या बोलता है, बोलता है social class is a portion of the community जो मार्क ऑफ क्या करता है for the rest from the rest of rest by social status, है ना। वो भी उसकी क्या बताता है, उसकी ही सोसाइटीज़ में क्या उसकी बोल मार्क करता है, क्या निशान लगाता है उसको, मार्क ऑफ मतलब निशान लगाया है ना, निशान लगाना या आप बोलोगे जिस मार्क करना है ना, मार्क ऑफ किसको, जो from the rest of the social status, जो उसकी पोजीशंस है, जो उसका उसकी हैसियत है किसमें, उसकी सोसाइटी में। ये कौन क्लास की बात करता है, सोशल क्लास की। फिर बात करते हैं मैक्स वेबर। मैक्स वेबर क्या बताते हैं, बोलते हैं social class are aggregates of individual. ये भी बोलेंगे कि सोशल क्लास क्या है, एक एग्रीगेट ऑफ इंडिविजुअल्स है। एग्रीगेट वही मतलब हुआ, एग्रीगेट का मैंने बोला कि इकट्ठा होना है ना, ग्रुप है, aggregate of individuals who have the same opportunity of acquiring goods. और उन देखो इनकी थोड़ी सी डेफिनेशन में क्या है, थोड़ी सी और चीज़ें ऐड की है इन्होंने, इन्होंने बताया है, इन्होंने थोड़ा डेफिनेशन को और खोल के बताया है। बोला है कि social classes are aggregates of individual who having the same opportunity. ऐसा ग्रुप है, ऐसे लोगों का ग्रुप है, ऐसे इंडिविजुअल्स का वो ग्रुप है, इकट्ठा होना है, who have the same opportunity, उन सबको क्या है, एक ही जैसी अपॉर्चुनिटी है हर चीज़ को हासिल, एक्वायर करना, किसी भी चीज़ को हासिल करने की की बात करेंगे, एक्वायर्ड गुड्स, चाहे किसी भी चीज़ को उनको हासिल करना हो, उनको सबको सेम अपॉर्चुनिटी है, the same exhibited standard of living, है ना। और उन सब का क्या है, जो शो है, जो एग्जिबिटेड मतलब दिखाना, same exhibited standard of life, और उनका जो लिविंग का, जो लिविंग का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, जो उनका रहने का वो है, वो क्या है, एक जैसा है, है ना। जो दिखाना है, जो शो है, वो एक ही जैसा है। अब ये कौन बोलते हैं, मैक्स वेबर, ठीक है। इसका ये मतलब है कि क्लास में क्या है, आपको बराबर अपॉर्चुनिटी होती है। मैक्स वेबर का यही बोलने का मतलब है कि क्लास में क्या होती है, सेम अपॉर्चुनिटी होती है हर किसी इंडिविजुअल को, आप कुछ हासिल करना हो, चाहे उसको कोई चीज़ हासिल करनी हो या उसको नौकरी के, नौकरी के हित में कोई एग्ज़ाम देना हो, उसको बराबर इक्वल अपॉर्चुनिटी है। उसको हम बोलते हैं, जिसमें इक्वल अपॉर्चुनिटी होती है किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए, उसको हम क्लास बोलते हैं, है ना। क्लास बाय बर्थ नहीं होती, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, इसको अचीव्ड स्टेटस बताते हैं, अचीव्ड बताते हैं, है ना, अचीव्ड ग्रुप होता है ये, इसीलिए मैक्स वेबर भी यही बताते हैं। फिर बात करते हैं लेपायर की, L A P I R E Lapierre है, ये भी एक थिंकर हैं, सोशियोलॉजिस्ट थिंकर हैं, जो सोशल क्लास के बारे में बात करते हैं। बोलते हैं social class is a culturally defined. बोलते क्या है, बोलते हैं जो सोशल क्लास है वो कल्चरली डिफाइंड होती है। कल्चरली मतलब, कल्चरली मतलब होता है वे ऑफ लाइफ, मतलब जो हमारे कैसे डिफाइन होती है क्लास, वे ऑफ लाइफ, जो हम रहते हैं, कैसा हम ड्रेस पहनते हैं, जो हम खाते हैं, जो हम हर एक चीज़ जो हमारी लाइफ से जुड़ी हुई है, हमारे रहने से, रहने के तरीके से लेके जो हम डेली काम करते हैं, डेली हमारे रिलीजन्स में आते हैं, जो हम बिलीफ से, बिलीफ मानते हैं, सारा कुछ है ना, वे ऑफ लाइफ। सिंपल सी बात है, culture is a way of life. तो ये डिफाइन करता है, क्या बोलते हैं, social class is a culturally defined group, है ना। कल्चरली हमारे वे ऑफ लाइफ को डिफाइन करता है ये group, that is accorded a particular position, है ना, जो किसके अकॉर्डेड होता है, जो हम स्वीकार करते हैं या सहमत होते हैं, सहमत रहना है ना, अकॉर्डेड, अकॉर्डेड होता है सहमत रहना, सहमत a particular position of status, जो हमारे स्टेटस, जो हमारी पोजीशन, जो हमारी हैसियत होती है, जो हमारी हैसियत होती है एक सोसाइटी में, या जो हमारी पोजीशंस है ना, जो हम बोलते हैं लोकेशन एक सोसाइटीज़ में होती है with the population as a whole, है ना, सबकी पॉपुलेशन के पूरे सामने की बात है, विद इन द जितनी पॉपुलेशन है उसी के सामने जो हमारी पोजीशंस होती है, कोई पार्टिकुलर पोजीशंस होती है हमारी, तो उसको क्या बोलता है, लेपायर, लेपायर बोलते हैं उसको, ये सोशल क्लास है, ठीक है। अब बोलते हैं thus it is clear that social class is a segment of society, है ना। सोशल क्लास भी कहीं ना कहीं सेगमेंट है, सेगमेंट मतलब होता है टुकड़ा, टुकड़ा समझते हो, सेगमेंट होता है पार्ट, बोलता है ये भी किसका पार्ट है, सोसाइटी का पार्ट है, है ना। Social class is a segment of society with all the members of all ages both the sexes who share the same general status, है ना। बोलता है with all the members of ages, हर एक मेंबर्स के एज, हर एक मेंबर्स चाहे वो किसी भी एज के हों या बोथ द सेक्सेस, चाहे मेल हो फीमेल हो, वो सेम क्या है उनका सबका क्या होता है, वो क्या शेयर करते हैं, सेम जनरल स्टेटस, है ना। वो पूरे उसके लिए हर एक जनरल स्टेटस के हिसाब से मतलब एक ही हैसियत की बात करते हैं, ठीक है। किसमें, क्लास में। ये थे हमारी डेफिनेशंस जो पी गिस्बर्ट ने बताई थी, फिर ओगबर्न एंड निमकॉफ ने बताई थी, मैकुलर एंड पेज ने बताई है, मैक्स वेबर ने बताई है और लिपायर ने बताई है। अब हम देखेंगे जो nature and characteristics of social class, ठीक है। तो अब हम देखेंगे nature and characteristics of social class. Characteristics क्या होता है? करेक्टरिस्टिक्स मतलब जो फीचर्स हैं, फीचर्स क्या हैं कास्ट के, है ना, विशेषताएं जिसको बोलेंगे, हिंदी जिसको आती है तो वो इन चीज़ों को समझेगा कि फीचर्स क्या होती हैं, विशेषताएं, है ना। तो सबसे पहली विशेषता मतलब सबसे पहली करेक्टरिस्टिक्स, पहली करेक्टरिस्टिक क्या है, क्लास जो है, क्लास एक स्टेटस ग्रुप है ना। क्लास किसके बेसिस पे होता है, सबसे पहली चीज़ है कि ये हैसियत के हिसाब से होता है ना, किसकी क्या हैसियत है, किसकी क्या लोकेशन है या किसकी क्या पोजीशन है, किसकी क्या हैसियत है, उसके हिसाब से क्लास डिफाइन होती है। बोलता है a social class is essentially a status group, है ना। सोशल क्लास एसेंशियली क्या है, ये एक सोशल ग्रुप है। एसेंशियली मतलब दरअसल, है ना, रियली ये क्या है, दरअसल एक स्टेटस ग्रुप है, मतलब जो हैसियत के हिसाब से हमें मिलता है, ठीक है। सोशल क्लास इज एसेंशियली है दरअसल एसेंशियली ए स्टेटस ग्रुप, दरअसल ये एक स्टेटस ग्रुप है। स्टेटस ग्रुप मतलब हैसियत के, हैसियत का ग्रुप, कि आपकी क्या हैसियत है, आपकी क्या पोजीशन है एक सोसाइटी में, उसको हम क्लास बताते हैं। Class is related to status. Different status arise in a society as people to different things, है ना। ये मतलब हर किसी के क्या बोलते हैं डिफरेंट स्टेटस होते हैं, अराइज होते हैं कहाँ, एक सोसाइटीज़ में, In society as people do different thing. हर एक इंसान क्या है, अलग अलग चीज़ें करता है ना, हर एक इंसान डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स करता है। बोलता है एंगेज इन डिफरेंट एक्टिविटीज़, है ना, और हर एक इंसान कहीं ना कहीं दूसरी एक दूसरी डिफरेंट एक्टिविटीज़ में क्या होता है, एंगेज होता है। एंगेज मतलब ज्वाइन है या लग, आप बोलोगे हर एक एंगेज होता है ना, ज्वाइन होता है, हर कोई डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ में काम कर रहा होता है। एंड परस्यू डिफरेंट वोकेशंस, और वो हर कोई different different vocations means business, हर किसी का अलग अलग एक पेशा होता है, एक कैरियर होता है, ठीक है, हर किसी का अपना अपना एक बिजनेस होता है। The considerations of the class as a status group make it possible to apply it to any society which has many strata. अगर the consideration of the class as a status group, अगर बात करें हम कि विचार या आइडियाज़ की, हर किसी का क्या है क्लास को लेके, हर किसी का जो आइडियाज़ है, कंसिडरेशन मीन्स आइडिया, जो विचार होते हैं, आइडिया, सोच, हर किसी की सोच। The consideration of the class as a status group make it possible to apply to it to any society which has many strata, है ना। अगर हर किसी की जो आइडियाज़ हैं, जो हर किसी की सोच है, वो अप्लाई करें तो कोई भी सोसाइटी अप्लाई करे तो वो हर किसी का क्या होते हैं, बहुत सारे स्ट्रेटा होते हैं। Strata means division, which, which has many strata. The idea of social status separate the individual not only physically, sometimes even mentally, है ना। ये भी सही बात है कि the idea of social status, अगर हम बात करें, आइडिया बताएं किसका, सोशल स्टेटस की बात करें, हैसियत की, समाज में एक इंसान के हैसियत की बात करें, तो उसके जो आइडियाज़ हैं वो खाली कोई फिज़िकली ही अलग नहीं होते। इंसान कोई ऐसा नहीं है कि खाली हम फिज़िकली ही डिफरेंट हैं, स्ट्रेटा में डिवीजन है, नहीं नहीं, हम कहीं ना कहीं हमारी जो मेंटल एबिलिटी है हम उससे भी क्या है, एक दूसरे से अलग हैं। स्ट्रेटा में क्या है जो है डिवाइड हुए हैं, लेयर्स में बटे हुए हैं, ठीक है। यही बोलता है, बोलता है the idea of social status separate the individuals, खाली वो हर एक इंसान को क्या बोलता है, अलग करता है, सेपरेट करता है इंडिविजुअल्स को, खाली फिजिकली से ही नहीं, हम कहीं फिजिकली ही डिफरेंट नहीं है एक दूसरे से, कहीं ना कहीं हम क्या है, हम अपने जो मेंटल आइडियाज़ हैं या मेंटली हम कहीं ना कहीं एक दूसरे से क्या है, अलग हैं। तो ये था हमारा क्लास स्टेटस ग्रुप, है ना। और सेकंड है हमारा ये अचीव्ड स्टेटस है हमारा, या अचीव्ड ग्रुप बोलो, अचीव्ड अचीव्ड स्टेटस है, ना कि एस्क्राइब्ड स्टेटस है। अचीव्ड और एस्क्राइब्ड में डिफरेंट क्या है, डिफरेंस क्या है, ये दोनों क्या है, अलग चीज़ है। अचीव्ड वो होता है जो हम हासिल करते हैं, जो अचीवमेंट्स हम पैदा होने के बाद बहुत सी अचीवमेंट्स हम हासिल करते हैं, जैसे कि हम जॉब लेते हैं, जैसे कि कोई फादर बनता है, वो भी एक अचीव्ड स्टेटस है, फादर बनना भी एक अचीव्ड स्टेटस है।
और एस्क्राइब्ड स्टेटस क्या होता है? एस्क्राइब्ड स्टेटस वो स्टेटस होता है जो हमें बाय बर्थ मिलता है, जैसे कि कास्ट सिस्टम। कास्ट सिस्टम हमें बाय बर्थ मिलता है। तो ये डिफरेंस है अचीव्ड स्टेटस और एस्क्राइब्ड स्टेटस में। और अचीव्ड स्टेटस में कौन आता है? क्लास अचीव्ड स्टेटस में आती है और कास्ट जो है वो एस्क्राइब्ड स्टेटस में आती है। और इसीलिए हम क्या बोलते हैं, जो ये क्लास है ये एक अचीव्ड स्टेटस है, ना कि एस्क्राइब्ड स्टेटस। वो status in the case of class system is achieved not ascribed. Birth is not the creation of status, है ना। बर्थ जो है वो कोई स्टेटस हैसियत नहीं बताता हमारी। Achievements of individual mostly decide the status. अगर हम स्टेटस की बात करें या हैसियत की बात करें, वो हम हम कैसे अपनी हैसियत बनाते हैं या पता चलती है इंडिविजुअल की, वो उसकी अचीवमेंट से कि उसने क्या क्या अचीव किया है अपनी लाइफ में। Achievements of the individual mostly decide the status. Class provides, class system provides scope for changing और इम्प्रूविंग इम्प्रूविंग वन स्टेटस। क्लास क्या करता है, जो क्लास सिस्टम है वही वही क्लास सिस्टम प्रोवाइड करता है स्कोप किसको, एक इंसान को अपने जो अचीवमेंट्स है, जो उसकी स्टेटस है, उसको क्या करने में, इम्प्रूव करने में, चेंज करने में। जैसे कि कुछ फैक्टर्स हैं जो इंसान की क्या बताते हैं अचीवमेंट स्टेटस में, हमारे मतलब एक स्टेटस बताते हैं सोसाइटी का कि वो क्या स्टेटस है उसका। वो फैक्टर्स कौन कौन से हैं, उसके इनकम, इनकम की बात करें, इनकम उसका एक फैक्टर है, ऑक्यूपेशंस वो क्या काम करता है, उसके पास कितनी वेल्थ है, एजुकेशन, एजुकेशन बताता है और उसका लाइफस्टाइल भी बताता है। ये डिसाइड करते हैं एक इंडिविजुअल का स्टेटस, एक इंडिविजुअल्स की हैसियत, जिसको हैसियत भी बताते हैं। तो थर्ड क्या है, ये था हमारा achieved status and achieved status, ये था हमारा अचीव्ड स्टेटस, ना कि एस्क्राइब्ड स्टेटस। क्लास को हम अचीव्ड स्टेटस में रखते हैं, ना कि एस्क्राइब्ड स्टेटस में। वैसे ही अब हम एक और करैक्टरिस्टिक्स है इसकी, वो है the class system is universal. ये पहले भी बताया है कि जो क्लास सिस्टम है वो यूनिवर्सल इन नेचर है। क्यों? क्योंकि वो हर जगह आपको देखने को मिलता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, class system is a universal in nature. बोलता है class is almost a universal phenomena. क्यों, क्यों है ये यूनिवर्सल फिनोमिना? क्योंकि ये हर जगह परफॉर्म हुआ हो, होता है, हर जगह इसी के बेसिस पे स्ट्रेटिफिकेशन होती है हर एक कंट्री में। The class system appears in all the modern complex society in the world. हर एक मॉडर्न सोसाइटी, जितने भी वर्ल्ड, वर्ल्ड की जितनी भी सोसाइटीज़ हैं वो सारी किससे डिवीजन है, किस कौन सी चीज़ को मानती हैं, वो क्लास सिस्टम को फॉलो करती हैं। It is a phenomena that is absent only in the smallest, simplest and the most primitive of the society. ये चीज़ें एब्सेंट है किस जगह पे, जहाँ छोटे छोटे गांव बोल सकते हैं स्मॉलेस्ट, या कोई प्रिमिटिव सोसाइटीज़ है जो ट्रेडिशनल रिवाज आज भी फॉलो करते हैं पहले से, तो उन सोसाइटीज़ में ये अभी भी क्या है, कहीं ना कहीं एब्सेंट है, इन चीज़ों को नहीं मानते। क्लास सिस्टम से वो उनके, उनका स्टेटस डिसाइड नहीं होता, वो कास्ट सिस्टम से ही उसका स्टेटस डिसाइड करते हैं।
All other societies of any size have class structure, है ना। और बाकी जितनी भी सोसाइटीज़ हैं उनमें क्या है, उनमें क्लास स्ट्रक्चर ही फॉलो होता है, क्लास के ही हिसाब से उनका क्या है, स्टेटस फॉलो होता है, उनका उनका स्टेटस माना जाता है क्लास के हिसाब से। तो इसके साथ ये था क्लास सिस्टम। क्या था, class system is a universal, ये भी एक करेक्टरिस्टिक्स है किसकी, क्लास की। और फिर इसके बाद आता है जो फोर्थ करेक्टरिस्टिक्स है मोड ऑफ फीलिंग्स, ठीक है, मतलब इसका अंदाज कि कैसे ये ये मोड ऑफ फीलिंग्स होता है, ठीक है। इसमें क्या बोले हैं, थ्री मोड्स ऑफ फीलिंग्स होते हैं, तीन तरह की फीलिंग्स होती हैं क्लास सिस्टम में। In the class system we may observe three modes of feelings. वो कौन कौन सी हैं? सबसे पहली feeling, there is a feeling of equality in relation to the members of one's own class, है ना। इनमें क्या होता है, इक्वलिटी होती है रिलेशंस में, ठीक है। किसमें, मेंबर्स में आपस में क्या होती है, इक्वलिटी की फीलिंग्स होती हैं वंस ओन क्लास, है ना। जो भी उनकी क्लास में आता है उनमें इक्वलिटी की बात होती है। सेकंड क्या है, सेकंड है there is a feeling of inferiority in relation to those who occupy the higher status in the socio economic hierarchy. इसमें अगर बात करें इन्फीरियरिटी और सुपीरियरिटी को लेके, तो वो किस में, वो खाली उसमें होती है जो उनका जो स्टेटस जिसका हायर होता है एज अ क्लास को लेके, एज अ इकोनॉमिक हायरार्की। उसमें खाली पैसे को, पैसा ही रखा जाता है, कोई बिलीफ सिस्टम नहीं है, कोई रिचुअल्स नहीं है, कोई ट्रेडिशंस को फॉलो नहीं होता। खाली जिसके पास पैसा ज़्यादा है वो क्या होगा, वो सुपीरियर होगा, और जिसके पास पैसा कम है वो क्या होगा, वो उससे इन्फीरियर होगा। इस, इसमें कौन सी हायरार्की देखी जाती है, इकोनॉमिक हायरार्की देखी जाती है। There is a feeling of superiority in relation to those who occupy the lower status in the hierarchy. इसमें किसकी फीलिंग्स कैसे पता चलती है, कैसे हम चीज़ों को देखते हैं, जो सुपीरियर है रिलेशंस में वो कैसे हमें पता चलता है, जिसका एक जो जिसने ऑक्यूपाई कम किया है इकोनॉमिकली वो हो गया इन्फीरियर, वो लोअर स्टेटस इन हायरार्की में आएगा। और जो इकोनॉमिकली जिसके पास पैसा ज़्यादा है, जिसके पास वेल्थ ज़्यादा है, जिसके पास हो सकता है एजुकेशन ज़्यादा है, जिसके पास लैंड ज़्यादा है, इन चीज़ों से क्या डिसाइड होता है उसका, उसकी क्लास डिसाइड होती है। उस यही हायरार्की फॉलो की जाती है किसमें, क्लास में। This kind of feeling develops into class consciousness and finally result in class solidarity. इससे क्या है, बोलता है यही फीलिंग क्या डेवलप करती है, क्लास कॉन्शियसनेस। कॉन्शियसनेस क्या होती है, अवेयरनेस, जागरूकता, समझ, ठीक है, वो ये डेवलप करती है, ठीक है। And finally result in the class solidarity. और क्या रिजल्ट मिलता है इससे, सॉलिड सॉलिडरिटी मिलती है, एकजुटता मिलती है।
तो ये था हमारा क्या मोड ऑफ फीलिंग्स। इसके बाद आता है फिफ्थ एलिमेंट आता है एलिमेंट ऑफ द प्रेस्टीज। अब बात करते हैं हम प्रेस्टीज को लेके। प्रेस्टीज क्या होता है? प्रेस्टीज बोलेंगे हम प्रभाव, इम्पैक्ट जो हमारा, या इम्प्रेशंस या स्टेटस है ना, उससे क्या प्र-, मतलब वो, उससे क्या मतलब वो भी एक हिस्सा है इसका, ठीक है, सोशल क्लास का। बोलते हैं each social class has its own status in society, है ना। हर एक सोशल क्लास, क्लास जिसकी भी है उसका कोई ना कोई स्टेटस होता है, उसका कोई ना, उसकी कोई ना कोई हैसियत होती है कहाँ, सोसाइटी में। सोसाइटी में status is associated with prestige. कहीं ना कहीं स्टेटस जो है उसकी हैसियत कहाँ से जुड़ी होती है, उसके इंप्रेशन से, उसका क्या स्टेटस है उसके हिसाब से सोसाइटी में एक उसका प्रभाव होता है। प्रभाव समझते हो, प्रभाव होता है इम्पैक्ट, मतलब इम्पैक्ट होता है, एसोसिएट होता है मतलब साथी या जुड़ना जिसको बोलते हैं, संगी बोल सकते हो, हिंदी जिसको आती हो वो समझेगा इस वर्ड को कि मिल, मिलाना या साथी बोल सकते हो। तो एसोसिएट होता है, associate with prestige. The relative positions of the class in the social setup arise from the degree of prestige attach to the status. Thus the status and the prestige enjoyed by the ruling class or rich class in every society is superior so that the class of commoners or the poor people, है ना। देखो ये क्या बोलता है, बोलता है the relative positions of the class, the relative positions of the class in the social setup arise from the degree of prestige attach to the status. हर किसी की जो डिग्री ऑफ प्रेस्टीज है वो किससे जुड़ी होती है, अटैच होता है उसके स्टेटस से। बोलते हैं thus the status and the prestige enjoyed by the ruling class. ये जो प्रेस्टीज है, जो प्रभाव एक सोसाइटीज़ में उसकी जो हैसियत होती है, उसके जो प्रभाव होते हैं, वो एंजॉय कौन करता है, जो रूलिंग क्लास हो, जो रिच क्लास हो, क्योंकि उसका जो स्टेटस, उसकी जो हैसियत होती है कहीं ना कहीं वो क्या होती है, सुपीरियर होती है, सुपीरियर होती है इन एवरी सोसाइटी। हर किसी सोसाइटी में क्या होती है, उसकी जो क्लास होती है, उसकी जो हैसियत होती है, उसकी जो प्रेस्टीज होती है, उसका जो प्रभाव होता है वो ज़्यादा होता है किसका, जो रिच क्लास होती है हर एक सोसाइटी में। is superior to that of the class of commoners. Commoners कौन से होते हैं, जो आम आदमी है ना, कॉमनर्स उनको बोलेंगे हम। Class of the commoners are the poor people. और मतलब जो गरीब लोग हैं उनसे ज़्यादा वो इस चीज़ को क्या करते हैं, एंजॉय करते हैं, मतलब एक सोसाइटीज़ में वो ज़्यादा एंजॉय करते हैं as compare to poor people से। The prestige which a class enjoy depends upon our evolutions. In many societies knowledge, purity of race और डिसेंट, रिलीजन, वेल्थ, है ना, ये सारी चीज़ें क्या है, कहीं ना कहीं इस चीज़ को क्या करती हैं, और ज़्यादा प्रभाव डालती हैं जिसके पास ये सारी चीज़ें हैं ना। जैसे कि रिलीजन्स की बात करते हैं, रिलीजन्स को लेके इन मैनी सोसाइटीज़ नॉलेज है ना, नॉलेज है जिसको ज़्यादा नॉलेज है, चाहे वो किसी भी कास्ट से हो, लेकिन अगर उसके पास नॉलेज ज़्यादा है, Purity of race, descent, religion, wealth, heroism, bravery, है ना, बहादुर है, and similar other qualities confer to high degree of prestige on the person possessing them, है ना। ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं क्या करती हैं, एक सोसाइटीज़ में क्या है, प्रभाव डालती हैं, असर डालती हैं, ठीक है। और क्या बोलता है, these qualities on which our evaluations are based vary considering in different societies and in course of time within the same societies. बोलता है कहीं ना कहीं ये चीज़ें, ये जो क्वालिटीज़ हैं, ये एवोल्यूशन करती हैं किसके बेस पे, इसी के बेस पे, मतलब हाँ कई डिफरेंट सोसाइटीज़ हैं जो इसके बेस पे क्या देखती हैं, एक क्लास को देखती हैं कि उनकी क्लास हाई है। अगर ये चीज़ें हैं किसी क्लास में तो उसकी क्लास को क्या माना जाता है, उस इंडिविजुअल को क्या माना जाएगा कि वो हाई क्लास का इंडिविजुअल है। और कहीं कहीं ये बहुत सी डिफरेंट सोसाइटीज़ है जहाँ पे ये चीज़ें देखी देखी जाती हैं, ठीक है। और अगर कहीं कभी ना कभी and in the course of time within same societies, और कुछ सोसाइटीज़ में ये चीज़ हमारी आम सोसाइटीज़ में भी होती हैं। ये चीज़ें जिसके पास है, जिसके पास वेल्थ ज़्यादा है उसको हम हाई क्लास का मानते हैं। कोई नॉलेज, किसी के कोई नॉलेज वाला इंसान है उसको हम हाई क्लास का मानते हैं। कोई बहादुर है उसको हम बोलते हैं कि हाँ ये बहुत बड़ा आदमी है ना। हम उसकी कास्ट नहीं देखते बट उसकी ये चीज़ें हम देखते हैं, ठीक है। तो ये एलिमेंट ऑफ प्रेस्टीज थे। आज हम इतना ही रखते हैं, पांच करेक्टरिस्टिक्स ही तक रखते हैं। तो हमने आज पांच करेक्टरिस्टिक्स पढ़ी, पांच विशेषताएं बोलोगे या फाइव फीचर्स पढ़े, कौन से, कास्ट को लेके कि कास्ट में क्या क्या आता है, जिसमें पहले थे क्लास और स्टेटस ग्रुप, दूसरा ये अचीव, सबसे पहले ये हैसियत के हिसाब से होता है ना, क्लास जो होता है वो एक इंसान की हैसियत के हिसाब से होता है, क्लास है स्टेटस ग्रुप हैसियत के हिसाब से होता है। और ये अचीव्ड स्टेटस है, ये बाय बर्थ नहीं होता है, ये इंसान खुद से ही अचीव करता है। और थर्ड क्या पढ़ा हमने कि क्लास जो class system is a universal, class system क्या है, ये यूनिवर्सल है, ये हर जगह आपको देखने को मिलता है, इसीलिए इसको बोलते हैं class system is a universal. और इसमें क्या है, मोड्स ऑफ फीलिंग की बात की कि इसमें जो फीलिंग्स है उसके हिसाब से हमने तीन तरह की वो देखी कि हम इसको कैसे फील करते हैं, कैसे हमें पता, हम मानते हैं कि ये हाई क्लास का है, ये लो क्लास का है, ये मिडिल क्लास का है, तो हम उसकी मतलब वो फीलिंग्स क्या हैं वो उसको हम क्या बेस मान के रखते हैं, उसमें हम इकोनॉमिकली हायरार्की देखते हैं, पैसे के हिसाब से हम इंसान को फील करते हैं कि ये हाई ये हाई है या ये लो है या मिडिल क्लास का है, ठीक है। और एलिमेंट्स ऑफ प्रेस्टीज की बात की मैंने कि जो प्रेस्टीज है, जो प्रभाव है, इम्पैक्ट सोसाइटीज़ में किसी के इम्पैक्ट कैसा है, है ना। अगर उस उस कास्ट क्लास का इम्पैक्ट है सोसाइटीज़ में, चाहे वो किसी भी चीज़ को लेके हो, चाहे वो नॉलेज को लेके हो, चाहे वो वेल्थ को लेके हो, तो उसको भी क्या माना जाता है, वो भी हाई क्लास में माना जाता है ना। उससे उसके हिसाब से भी हम क्या करते हैं, सोसाइटी में क्लास को डिवाइड करते हैं, ठीक है। ये पांच करेक्टरिस्टिक्स थे, आज फ़िलहाल इतना ही रखते हैं और नेक्स्ट लेक्चर में हम इसको कंप्लीट करेंगे। Thank you.